Iron oxide FeO crystallizes in a cubic lattice with a unit cell edge length of 5 angstrom. Okay, if density of the FeO in the crystal is इतना ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में पूछा गया है, तो इसको आप एंगस्ट्रॉम को उसी के अकॉर्डिंग कन्वर्ट कर लेंगे। Then the number of FeO units per unit cell is. Guys सीधा का सीधा स्ट्रेट फॉरवर्ड आपका जो क्वेश्चन है ये फॉर्मूले से पूछा गया है। आपको पता है वी नो कि जो आपका density into volume upon mass equals to Z into N A होता है। नाउ जेड क्या है यहाँ पे, ये वाला, करेक्ट। सो जेड अगर इसमें तो वैसे तो पूछा गया है, देखिए अगर आपको क्वेश्चन में गिवन नहीं है तो आपको इस, और आपको ये unit cell किस टाइप का है अगर पूछा गया है तो आप इसको यूज कर सकते हैं वैल्यू पे। लेकिन इसमें ये नहीं दिया हुआ है, डायरेक्ट कह दिया गया है कि FeO के जो नंबर ऑफ यूनिट्स हैं, जो FeO यूनिट्स हैं पर unit cell वो बताना है। ये टेबल मैंने आपको सिर्फ आइडिया के लिए दी थी थोड़ी, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाएगा, जेड तो वो हो जाएगा, आपको कुल मिला के जेड पूछा गया है इसमें, है ना, बाकी की वैल्यूज दे दी गई। एन ए क्या है, एवोगैड्रो नंबर, एम है आपका मॉलिक्यूलर मास ऑफ FeO हो जाएगा। नाउ जो ये डेंसिटी एंड वॉल्यूम, ये स्मॉल we है गाइस, है ना, स्मॉल we में या डेंसिटी इसलिए मैंने लिखा हुआ है ताकि unit cell की होती है ये, समझ में आपको। तो एक unit cell की वैल्यूज है, तो ये उसका मॉलिक्यूलर मास और जेड अपॉन एन ए, इस तरह का होता है। नाउ अब सीधा सीधा स्ट्रेट फॉरवर्ड वैल्यूज आपको डालनी है। ओके गाइस, नाउ अब देखिए डेंसिटी आपको गिवन है और unit cell की एज लेंथ दी हुई है। ये हो गया आपका unit cell, क्यूब है, क्यूब है तो इसकी ए दे दिया हुआ है, तो वॉल्यूम ऑफ क्यूब क्या हो जाएगा, ए क्यूब, भाई इसकी वैल्यू रखनी है आपको। अब इसमें देखिए डेंसिटी आपको 4 दी हुई है, 4 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, एज लेंथ दी हुई है 5 एंगस्ट्रोम। वी नो कि जो 1 एंगस्ट्रोम की वैल्यू होती है ten power minus ten metre होती है, या ten to power minus eight centimetre हो जाएगी। सो उसका मतलब 5 एंगस्ट्रोम कितना हो जाएगा, 5 into ten to power minus eight का क्यूब, ठीक है। अब divided by molecular mass, molecular mass of FeO क्या हो जाएगा, FeO का molecular mass, molecular mass of Fe plus molecular mass of O, that is 56 दिया हुआ है और ये प्लस 16 और ये हो जाएगा ऐड आपका 72। तो यहाँ पे हो गया आपका 72। जेड आपको पूछा गया है, एवोगैड्रो नंबर की वैल्यू दी हुई है six into ten power minus ten to power twenty three, नहीं दी होती तो हम भी ये ही लेते सिक्स इंटू या सिक्स पॉइंट जीरो टू या सिक्स पॉइंट जीरो टू थ्री, समझना आपको। नाउ इस फॉर्म इसको यूज करके आपको जेड की वैल्यू निकालनी है बस। तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, मैं सोल्व नहीं कर रहा हूँ, आई होप आप कर ही लेंगे गाइज। तो इसकी आ जाएगी अप्रोक्सीमेटली 4.16 समथिंग आएगी। तो अब क्योंकि इसमें नियरेस्ट इंटीजर पूछा है तो आंसर क्या हो जाएगा 4। सो आपका इसमें 4 आंसर हो जाएगा। बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड था गाइज। अगर आप एनटीए अभ्यास या एनसीईआरटी एग्जाम्पलर या मेरे पिछले आपने, अ, प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस भी देखे हैं तो इसमें आपको दिखेगा कम से कम 6-7 बार रिपीट हुए हैं क्वेश्चंस, ठीक है। तो बहुत डायरेक्ट है, स्ट्रेट फॉरवर्ड है। सो आई होप गाइज आपको समझ में आया होगा। जो इसका करेक्ट आंसर है इज 4, ठीक है।